Hello दोस्तों, एक बार फिर मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं raast place YouTube channel और मैं आपका दोस्त शमसी। दोस्तों, मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं Mame4droid Emulator में Tekken Tag Turnament Game में Botton Set Kaise Karen. दोस्तों, अगर आप Mame4droid Emulator में Tekken Tag Turnament Game में Botton Set Karna Seekhna Chahte Hen तो वीडियो के आखिरी तक बने रहें। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आपने अभी तक raast place YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं Mame4droid Emulator में Tekken Tag Turnament Game में Botton Kaise Set Karen. दोस्तों, इससे पहले मैंने वीडियो बनाया था जिसमें मैं आपको बताया था Tekken Tag Turnament Game कैसे डाउनलोड करना है और ये भी बताया था कि उसकी स्पीड सेटिंग कैसे करनी है। दोस्तों, दोनों वीडियो मेरे चैनल पर अपलोड है, आप जाकर देख सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, देख सकते हैं इस वक्त हमारे गेम का बटन रीसेट है। दोस्तों, Botton Set करने के लिए हमें ऊपर ऑप्शन में जाना है और ऑप्शन में जाने के बाद हमें सेटिंग में जाना है और सेटिंग में जाने के बाद इनपुट में जाना है और इनपुट में जाने के बाद टच कंट्रोलर में जाना है और उसके बाद कस्टमाइज़ लॉयट में जाना है। दोस्तों, जब हम कस्टमाइज़ लॉयट में जाएंगे तो देख सकते हैं अब हम बटन को रिमूव कर सकते हैं। तो मैं आपको बताता हूँ बटन कैसे सेट करना है। तो लेफ़्ट हैंड में हमें ए को लगाना है और उसके राइट हैंड में हमें बी को लगाना है और ए के नीचे हमें डी को लगाना है और बी के नीचे हमें ई को लगाना है और उसके बाद बी के ऊपर हमें सी को लगाना है और एफ़ को स्क्रीन से साइड कर देना है। और दोस्तों, हैंडल को अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेना है और उसके बाद हमें बैक आ जाना है।
तो दोस्तों देख सकते हैं हमारे गेम का बटन सेट हो गया है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।